नमस्कार साथियों, मैं Deepankar Raj आप सभी का फिर से अपने इस YouTube channel पर स्वागत करता हूं और आप सभी को आपकी आने वाली सभी परीक्षाओं के लिए शुभकामनाएं देता हूं। पिछले वीडियो में मैंने आपको Uttarakhand के राष्ट्रीय उद्यानों के बारे में बताया था। आज मैं Uttarakhand में स्थित प्रमुख वन्य जीव विहारों के बारे में आपको जानकारी दूंगा। इसके अलावा कुछ कंजर्वेटिव रिजर्व हैं और कुछ बायोस्फीयर रिजर्व हैं जिनके बारे में आपको मैं इस वीडियो में जानकारी दूंगा। तो हम इसकी शुरुआत करते हैं। आप यहाँ देख रहे हैं Uttarakhand Uttarakhand के वन्य जीव विहार, ठीक है। आप इसको देख सकते हैं। यहाँ मैंने कुछ तस्वीरें ली हैं। ये विभिन्न Uttarakhand के वन्य जीव विहार या इसको अभयारण्य भी कहते हैं, उन तस्वीरों को मैंने यहाँ लिया है। आप इनकी तस्वीरों को देख सकते हैं जी। ये स्लाइड्स हम आगे भी देखेंगे। हम इसकी शुरुआत करते हैं। देखिए, वन्य जीव विहारों को पढ़ने से पहले हम हमें ये जानना जरूरी है कि वन्य जीव वन्य जीव विहार होता क्या है, ठीक है। तो वन्य जीव विहार या इसे अभयारण्य भी कहते हैं, इसके बारे में हम जानेंगे, इसके बारे में हम जानेंगे। देखिए आप यहाँ अभयारण्य का अर्थ है, जिसे जीव विहार या अभयारण्य दोनों एक ही बातें हैं, ठीक है, एक ही चीज़ है। अभयारण्य का अर्थ है अभय आ, और अरण्य, ठीक है, अभय धन अरण्य, ठीक है, अर्थात अभय घूम सके जानवर, ऐसा अरण्य या वन। देखो अरण्य माने वन होता है, ठीक है, तो ऐसा वन जिसमें कोई भी जीव अभय रूप से घूम सके, उस पर कोई रोक टोक ना हो, वहाँ उसे कोई किसी चीज़ से, किसी दूसरे जीव से खतरा ना हो या मनुष्य से खतरा ना हो, ठीक है। दूसरे जीव तो आपस में भोजन श्रृंखला के थ्रू, जो खाद्य श्रृंखला के कारण एक दूसरे से पर भोजन के लिए निर्भर होते हैं, लेकिन ऐसा अभयारण्य का अभयारण्य का अर्थ है अभय या अरण्य, अभय धन अरण्य, इसका संधि संधि विच्छेद किया गया है, जिसका अर्थ है कि अभय से घूम सके अरण्य, ऐसा जानवर जो अरण्य या वन में अभय से घूम सके, ठीक है, बिना किसी रोक टोक या बिना किसी रुकावट के किसी भी वन में वह विचरण कर सके और निवास कर सके, ऐसा स्थान जिसे हम अभयारण्य या जीव विहार कहते हैं। आगे चलते हैं। सरकार अथवा किसी अन्य संस्था द्वारा संरक्षित वन, पशु विहार या पक्षी विहार को अभयारण्य कहते हैं, ठीक है। सरकार अथवा किसी अन्य संस्था द्वारा संरक्षित वन, पशु विहार या पक्षी विहार को अभयारण्य कहते हैं, ठीक है। तो कोई भी, चाहे वो संरक्षित वन हो, पशु विहार हो और या पक्षी विहार हो, जिसको सरकार अथवा अन्य किसी संस्था द्वारा संरक्षित किया गया हो, ठीक है, तो उसे हम वन्य जीव विहार या अभयारण्य कहते हैं। ठीक है, अब ये क्यों किए जाते हैं? इनका उद्देश्य पशु पक्षी या वन संपदा को संरक्षित करना, उसका विकास करना व शिक्षा एवं अनुसंधान के क्षेत्र में उनकी मदद लेना। अब देखिए संरक्षित क्यों किए जा रहे हैं? इनको संरक्षित करने का उद्देश्य है कि वन संपदा को अगली पीढ़ियों के लिए संरक्षित करना, उनका विकास करना और शिक्षा तथा अनुसंधान के क्षेत्र में इनका उपयोग करना, इनकी मदद करना। मतलब कि इन जीव विहारों या अभयारण्यों में जाकर शिक्षा या शोध कार्य किए जा सकते हैं, जिससे कि शिक्षा एजुकेशनल पर्पज़ के लिए शैक्षणिक क्षेत्रों में इनका उपयोग किया जा सके, रिसर्च के लिए, शोध कार्यों के लिए। ठीक है, आगे चलते हैं। मदद लेना होता है। केंद्र सरकार एवं राज्य सरकारों ने राष्ट्रीय उद्यान एवं वन्य जीव पशु विहार स्थापित किए हैं। केंद्र सरकार ने कई परियोजनाओं को संस्तुति प्रदान की, जिसका उद्देश्य इस गंभीर संकट में पड़े कुछ प्राणियों को सुरक्षा प्रदान करना है। ठीक है, तो केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों ने मिलकर राष्ट्रीय उद्यान और वन्य जीव विहार स्थापित किए हैं और केंद्र सरकार इनके संरक्षण के लिए कई परियोजनाओं को संस्तुति प्रदान करती है। राज्य सरकार भी कई परियोजनाएँ अपनी चलाती हैं। इन, इन दोनों राज्य और केंद्र दोनों का उद्देश्य क्या है कि गंभीर संकट में पड़े कुछ प्राणियों को सुरक्षा प्रदान करना। देखिए बहुत सारे प्राणी जो गंभीर संकट में हैं और विलुप्त की कगार पर पहुँच चुके हैं, तो उनके संरक्षण के लिए ये पशु विहार और राष्ट्रीय उद्यान स्थापित किए जाते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। अब हम यहाँ देख रहे हैं, इनकी शुरुआत करते हैं हम Uttarakhand के वन्य जीव विहार। इससे पहले हमने वन्य जीव विहार क्या होता है ये जाना। अब हम देखेंगे कि Uttarakhand में प्रमुख वन्य जीव जीव विहार कौन-कौन से हैं। Uttarakhand के वन्य जीव विहार, ठीक है, या अभयारण्य, wildlife sanctuary in Uttarakhand. ठीक है, इसमें सबसे पहला जो है वो है गोविंद पशु विहार राष्ट्रीय उद्यान और अभयारण्य। अब देखिए राष्ट्रीय उद्यान भी है और अभयारण्य भी है। ठीक है, गोविंद पशु विहार national park and sanctuary. ठीक, आगे इसमें आगे चलते हैं। ये स्थित है उत्तरकाशी में और इसका क्षेत्रफल है चार हजार, सॉरी, चार सौ पिचासी वर्ग किलोमीटर। इसका जो क्षेत्रफल है चार सौ पिचासी वर्ग किलोमीटर। ठीक है, और यानी ये उत्तरकाशी में स्थित है और इसका क्षेत्रफल चार सौ पिचासी वर्ग किलोमीटर। इसकी लोकेशन को हम देखते हैं।
यहाँ देखिए, ये Uttarakhand के मानचित्र में आप देख सकते हैं, हम ये यहाँ इस बिंदु से इसको दिखाया गया है, यानी गोविंद पशु विहार, ठीक है, गोविंद पशु विहार, ठीक है। तो ये उत्तरकाशी जनपद में स्थित है। इसकी लोकेशन, लोकेशन यहाँ इस बिंदु से दिखाई गई है, ठीक है। इस, आप इस Uttarakhand के मानचित्र में इसको देख सकते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। हाँ, यहाँ देखिए आप, हमने इसकी लोकेशन देखी, उसके बाद इस स्थान उत्तरकाशी है और क्षेत्रफल इसका चार सौ पिचासी वर्ग किलोमीटर है। अन्य जानकारियाँ इसके बारे में देखते हैं हम। यह मुख्य रूप से हिम बाघ, कस्तूरी मृग, भरल, हिमालयन थार, गुलदार, बिल्ली, काला व भूरा भालू, काकड़, सांभर आदि जानवर और मोनाल फिजेंट, कोकलास फिजेंट, कालीज, चकोर, गोल्डन ईगल पक्षी पाए जाते हैं, ठीक है। तो इस पार्क में या इस पशु विहार में, ठीक है, ये यहाँ होना चाहिए। तो इस पशु विहार में मुख्य रूप से हिमबाग या स्नो लेपर्ड, कस्तूरी मृग या मस्कडियर, भरल, हिमालयन थार, गुलदार, पिल्ली, काला या भूरा भालू, काकड़, सांभर आदि जानवर और मोनाल फिजेंट या कोकलास फिजेंट, कालीज, चकोर, गोल्डन ईगल पक्षी पाए जाते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। देखिए, ये गोविंद वन्य जीव विहार का एक, एक तस्वीर मैंने यहाँ ली है। इसमें इसकी लोग इसकी इसकी स्थिति आप देख सकते हैं। ये गोविंद वन्य जीव विहार जो कि उत्तरकाशी जनपद में स्थित है, इसमें पाए जाने वाले जीव जंतुओं को आप देख सकते हैं। इसकी लोकेशन का अंदाजा आप लगा सकते हैं, ठीक है। यहाँ कुछ बाघों को आप देख रही हैं, ठीक है। तो ये गोविंद वन्य जीव विहार आप देख सकते हैं, ठीक है। ये गोविंद वन्य जीव विहार की एक तस्वीर है। आगे चलते हैं। यहाँ देखिए, ये गोविंद नेशनल पार्क का एक दृश्य है, मनो मनोरम दृश्य है, ठीक है। ये गोविंद नेशनल पार्क का एक मनोरम दृश्य, एक बहुत ही खूबसूरत दृश्य आप इसमें देख सकते हैं, प्रकृति की, की सुंदर छटा, ठीक है। तो ये गोविंद नेशनल पार्क या गोविंद नेशनल सेंचुरीज इसको, ठीक है, गोविंद पशु विहार, गोविंद पशु विहार।
आगे चलते हैं। अब अगला हम देखते हैं केदारनाथ वन्य जीव विहार। केदारनाथ वन्य जीव विहार यानी केदारनाथ Wildlife Sanctuary, ठीक है। तो ये स्थान है चमोली एवं रुद्रप्रयाग में, ठीक है। चमोली और रुद्रप्रयाग में ये फैला हुआ है। क्षेत्रफल इसका है नौ सौ सत्तावन वर्ग किलोमीटर। इसकी लोकेशन को हम देखते हैं। यहाँ देखिए ये चमोली है, ये चमोली और रुद्रप्रयाग, तो चमोली और रुद्रप्रयाग में ये फैला हुआ है, ठीक है। इसमें इतने ये फैला हुआ है इस तरीके से केदारनाथ वन्यजीव विहार, केदारनाथ वन्यजीव विहार, वन्यजीव विहार। आप इनकी लोकेशन का अंदाज़ा इससे लगा सकते हैं कि ये चमोली और रुद्रप्रयाग जनपद में फैला हुआ है, ठीक है। आगे चलते हैं। यहाँ देखिए इसके अन्य बिंदुओं को हम देखते हैं। केदारनाथ वन्यजीव अभयारण्य या केदारनाथ जीव विहार, केदारनाथ वन्य जीव विहार। स्थान चमोली, क्षेत्रफल नौ सौ सत्तावन वर्ग किलोमीटर। यह मुख्यतः स्नो लेपर्ड, तेंदुआ, हिमालयन काला एवं भूरा भालू, कस्तूरी मृग, थार, घुरल, सांभर, सेराव, काकड़, जंगली सुअर, गीदड़ आदि जंतु पाए जाते हैं, ठीक है। यहाँ यहाँ मुख्यतः स्नो लेपर्ड, तेंदुआ, हिमालयन काला एवं भूरा भालू, कस्तूरी मृग, थार, घुरल, सांबर, सेराव, काकड़, जंगली सुअर, गीदड़ आदि जंतु पाए जाते हैं, ठीक है। तो स्नो लेपर्ड क्योंकि ऊंचाई पर स्थित है तो यहाँ वहाँ ऊंचाई पर बर्फ जमी रहती है, तो बर्फ में पाए जाने वाला जो लेपर्ड है उसको स्नो लेपर्ड कहते हैं। और इसके अलावा दूसरा तेंदुआ हिम, ठीक है, स्नो लेपर्ड या हिम तेंदुआ और अन्य तेंदुआ, हिमालयन काला एवं भूरा भालू, कस्तूरी मृग, थार, घुरल, सांबर, सेराव, काकड़, जंगली सुअर, गिद्दड़ आदि इस जंतु केदारनाथ वन्यजीव अभयारण्य या केदारनाथ वन्यजीव विहार में पाए जाते हैं। आगे चलते हैं। ये देखिए, ये केदारनाथ वन्यजीव अभयारण्य का एक मनमोहक दृश्य है, ठीक है। केदारनाथ वन्यजीव अभयारण्य, ठीक, देखिए केदारनाथ, ठीक है, वन्य जीव विहार या अभयारण्य भी कहते हैं इसको, ठीक है। आगे चलते हैं। ये देखिए इस तस्वीर में आप केदारनाथ वन्य Wildlife Sanctuary से बोलते हैं, केदारनाथ वन्य जीव विहार में पाए जाने वाले विभिन्न जंतुओं की इस चित्र को देख सकते हैं आप। इससे यहाँ पाए जाने वाले जीव जंतुओं का आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। यहाँ विभिन्न प्रकार के जीव जंतु हैं, ठीक है। ये देखिए आप इस तस्वीर में हिम तेंदुए से लेकर भालू से लेकर मस्क डियर से लेकर, ठीक है, स्नो लेपर्ड से लेकर कई सारे जंतु इसमें पाए जाते हैं। इनकी तस्वीर आप यहाँ देख सकते हैं। ये केदारनाथ Wildlife Sanctuary है, ठीक है, देख सकते हैं आप लोग इसको। आगे चलते हैं। ये देखिए, ये अब देखो केदारनाथ Wildlife Sanctuary में जो कौन-कौन सी प्रकार के बर्ड्स यानी चिड़ियाएँ पाई जाती हैं, चिड़ियाओं की विभिन्न प्रजातियाँ, विभिन्न डिफरेंट स्पीसीज ऑफ बर्ड्स वहाँ पाई जाती हैं, ठीक है, जिनके फोटोग्राफ्स इसमें दिए गए हैं। आप इनसे इनकी प्रजाति, जो विभिन्न प्रकार की पक्षियों की प्रजाति यहाँ पाई जाती है, इनका अंदाज़ा इस तस्वीर को देख के लगाया जा सकता है केदारनाथ वन्यजीव अभयारण्य में, ठीक है। आगे चलते हैं। अब अगला है हमारा अस्कोट कस्तूरी मृग विहार, अस्कोट मस्क डियर सेंचुरी, ठीक है। अब यहाँ पर इसको कस्तूरी मृग विहार क्यों कहा जाता है? क्योंकि यहाँ कस्तूरी मृग आ, मिलता है और आ, कस्तूरी मृग का ये एक प्रमुख विहार है, ठीक है। यहाँ कस्तूरी मृग सामान्यतः देखा जाता है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ छियासी में हुई थी। स्थान यह पिथौरागढ़ जनपद में है, ठीक है, सीमांत है, सीमांत जिला है जो। इसका क्षेत्रफल 600 वर्ग किलोमीटर है, ठीक है, इसका क्षेत्रफल 600 वर्ग किलोमीटर है। इसकी लोकेशन को हम देखते हैं। यहाँ देखिए, ये पिथौरागढ़ जनपद है, ठीक है, इसमें यहाँ दिखाया गया है इसको अस्कोट वन्य जीव अभयारण्य, अस्कोट वन्य जीव अभयारण्य या विहार अभयारण्य, ठीक है, अभयारण्य। तो इस तरीके से आप इसको यहाँ पर दर्शा सकते हैं, ठीक है, पिथौरागढ़ जनपद में अस्कोट वन्य जीव विहार। आगे चलते हैं।
हाँ, इसके अन्य बिंदुओं को देखते हैं। स्थापना उन्नीस सौ छियासी, स्थान पिथौरागढ़ जनपद, क्षेत्रफल 600 वर्ग किलोमीटर, ठीक है। अन्य बिंदु हैं, यहाँ पाए जाने वाले प्रमुख वन्य जीवों में हिमबाघ या स्नो लेपर्ड, रीछ, भालू, बर्फ का रीछ या स्नो बियर जिसे बोलते हैं या भालू, भरल, थार, कस्तूरी मृग आदि पक्षियों और पक्षियों में कोकलास, फिजेंट, मोनाल, पहाड़ी तीतर, हिमालयन स्नोकॉक, ठीक है, आदि हैं। यहाँ सर्वाधिक कस्तूरी मृग मिलते हैं, ठीक है, इसीलिए इसको अस्कोट कस्तूरी मृग वन्य जीव विहार कहा जाता है, क्योंकि सर्वाधिक कस्तूरी मृग यहीं मिलते हैं, ठीक है। और यहाँ कस्तूरी मृग के अलावा स्नो लेपर्ड यानी हिम, ये हिमबाग और स्नो बियर यानी हिम, हिम बर्फ में पाए जाने वाला जो भालू है उसकी प्रजाति भी यहाँ पाई जाती है। यहाँ सर्वाधिक मात्रा में कस्तूरी, सर्वाधिक संख्या में कस्तूरी मृग मिलते हैं, इसलिए कस्तूरी मृग बहुलता में मिलने के कारण इस वन्य जीव विहार को कस्तूरी मृग वन्य जीव विहार भी कहा जाता है। यहाँ सर्वाधिक कस्तूरी मृग पाए जाते हैं, ठीक है, सर्वाधिक कस्तूरी मृग, सर्वाधिक कस्तूरी मृग यहाँ पाए जाते हैं, ठीक है, सर्वाधिक कस्तूरी मृग यहाँ पर देखते हैं, कस्तूरी मृग यहाँ सर्वाधिक पाए जाते हैं, इसलिए इसको अस्कोट कस्तूरी मृग विहार कहा जाता है। उसकी स्पेशलिटी है कि यहाँ सर्वाधिक कस्तूरी मृग पाए जाते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, आप यहाँ अस्कोट वन्य जीव अभ्यारण्य की तस्वीरों तस्वीर आप देख सकते हैं, ठीक है। एक ये मस्क डियर को देख सकते हैं आप, ठीक है। ये अस्कोट वन्य जीव अभ्यारण्य की एक मनमोहक तस्वीर है। यहाँ ये मस्क डियर किस तरीके से आप देख देख सकते हैं इसको। आगे चलते हैं, ये देखिए, ये भी आ, कुछ तस्वीरें ये अस्कोट अभ्यारण्य की तस्वीर है, ठीक है। आगे चलते हैं, अब आते हैं हम सोना नदी वन्यजीव विहार पर। सोना नदी वन्यजीव विहार, Sona river wildlife sanctuary, ठीक है। इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ सतासी में और यह पौड़ी गढ़वाल जनपद में स्थित है और क्षेत्रफल इसका 301 वर्ग किलोमीटर है, ठीक है। सोना नदी वन्यजीव विहार। अब इसकी लोकेशन को हम देखते हैं। अब देखिए यहाँ पौड़ी गढ़वाल, देखिए पौड़ी गढ़वाल में ये है सोना नदी वन्य जीव विहार। यहाँ पर ये सोना नदी वन्य जीव विहार पौड़ी गढ़वाल जनपद में। तो यहाँ से आप इसकी लोकेशन का अंदाज़ा लगा सकते हैं, ठीक है। मानचित्र में आप इसको देख सकते हैं। आगे चलते हैं हम। हाँ, सोना नदी वन्य जीव विहार, स्थापना उन्नीस सौ सतासी, स्थान पौड़ी गढ़वाल जनपद, क्षेत्रफल तीन सौ एक वर्ग किलोमीटर। इसके अन्य बिंदुओं को देखते हैं हम। यहाँ जो पाए जाने वाले जो जंतु हैं वो है शेर, गुलदार, चीतल, सांभर, काकड़, सियार, जंगली सुअर, मगर, घड़ियाल, मगर यानी मगरमच्छ, मगरमच्छ और घड़ियाल दोनों अलग अलग प्रजातियां हैं, अजगर, गोह आदि। और पक्षियों में ग्रेट हॉर्नबिल, पलास फिशिंग ईगल, कालीज, हिमालयन पाइड आदि यहाँ जंतु पाए जाते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं हम, यहाँ सोना नदी वन्यजीव अभयारण्य के बारे में पढ़ रहे हैं। आगे चलते हैं। यहाँ देखिए, ये सोना नदी wildlife sanctuary की तस्वीर है। यहाँ पाए जाने वाले कुछ जंतुओं को आप देख सकते हैं और यहाँ की लोकेशन का आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, ठीक है। ये सोना नदी वन्यजीव अभयारण्य है, सोना नदी wildlife sanctuary Uttarakhand. आगे चलते हैं। ये देखिए, ये सोना नदी वन्यजीव अभयारण्य की एक और तस्वीर मैंने यहाँ ली है। यहाँ पाए जाने वाले कुछ जंतुओं को आप देख सकते हैं, ठीक है। सोना नदी वन्य जीव विहार, ठीक है। आगे चलते हैं। ये देखिए सोना नदी वन्य जीव विहार। आगे चलते हैं। अब हम आते हैं एक अन्य जीव वन्य जीव विहार पे, वो है बिनसर वन्य जीव विहार। बहुत महत्वपूर्ण है Binsar wildlife sanctuary. Binsar नाम से ही एक इसी वन्य जीव विहार के नाम पर एक Uttarakhand ईयरबुक भी आती है, जिसे बिनसर Uttarakhand ईयरबुक कहते हैं। वो आपने आपने पढ़ी भी होगी, बहुत महत्वपूर्ण है परीक्षा के लिए, Uttarakhand में होने वाली विभिन्न परीक्षाओं के लिए काफ़ी उपयोगी है वो, ठीक है। इस बिनसर वन्य जीव विहार की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ अट्ठासी में। स्थान यह अल्मोड़ा जनपद में स्थित है। क्षेत्रफल इसका सैंतालीस वर्ग किलोमीटर है। इसकी लोकेशन को देखते हैं हम।
यहाँ इस मानचित्र में देखिए आप, अल्मोड़े में दिखाया गया है, यहाँ पर ये अल्मोड़ा, इसमें आप दिखाया गया यहाँ पर बिनसर वन्य जीव अभ्यारण्य, ठीक है, बिनसर वन्य जीव विहार, वन्य जीव विहार अल्मोड़ा जनपद, ठीक है, यहाँ देख सकते हैं आप, ठीक है, इसकी लोकेशन। आगे चलते हैं, या इसके अन्य बिंदुओं को देखते हैं, बिनसर जीव वन्य जीव विहार के अन्य बिंदुओं को देखते हैं। यहाँ जो पाए जाने वाले प्रमुख जंतु हैं वो है, प्रमुख वन्य जीव हैं तेंदुआ, काला भालू, घुरल, काकड़, जंगली बिल्ली, जंगली सुअर आदि हैं, ठीक है। प्रमुख पक्षी जो यहाँ पाए जाते हैं मोनाल, जो कि Uttarakhand का राज, राज्य पक्षी भी है, हिमालयन स्नोकॉक यानी जंगली मुर्गा जिसे बोलते हैं, बर्फ में पाए जाने वाला, या गोल्डन ईगल, सुनहरा बाज आदि प्रमुख हैं। वनस्पतियों में यहाँ मुख्य देवदार के वृक्ष पाए जाते हैं, बांज के वृक्ष, बुनास जो कि राज्य वृक्ष है, सुरई, चीड़, अयार आदि यहाँ वनस्पति पाई जाती है, ठीक है। ये हम बिनसर वन्य जीव जीव विहार के बारे में बात कर रहे हैं। आगे चलते हैं। अब बिनसर वन्य जीव विहार की कुछ तस्वीरें यहाँ हैं। यहाँ देखिए बिनसर वन्य जीव विहार में पाए जाने वाले कुछ जंतु, ठीक है। बिनसर वन्य जीव विहार की तस्वीर आप देख सकते हैं। आगे चलते हैं। ये देखिए विन ये बिनसर वन्य जीव विहार की एक अन्य तस्वीर है। यहाँ कुछ कांटेदार पौधे भी पाए जाते हैं, ठीक है। तो क्योंकि अलग-अलग प्रजातियों के वृक्ष यहाँ पाए जाते हैं, तो कुछ कांटेदार वृक्ष, कांटेदार वृक्ष या कांटेदार पौधे भी यहाँ पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये बिनसर वन्य जीव अभयारण्य की एक तस्वीर मैंने यहाँ ली है, बिनसर वन्य जीव विहार, वन्य जीव विहार, ठीक है। आगे चलते हैं। अब हम आते हैं एक अगले वन्य जीव विहार, जीव विहार की ओर आते हैं हम। ये है बिनोग माउंटेन क्लेव वन्य जीव विहार। बिनोग माउंटेन क्लेव वन्य जीव विहार यानी बिनोग माउंटेन, बिनोग माउंटेन क्वेल वन्य Wildlife Sanctuary स्थान है देहरादून जनपद में है, ठीक है। क्षेत्रफल इसका मात्र ग्यारह वर्ग किलोमीटर में है। इसकी लोकेशन को हम देखते हैं।
ठीक है, यहाँ देहरादून जनपद, इस मानचित्र में आप देखिए कि बिनोग माउंटेन क्लेव वन्य जीव विहार देहरादून में इसकी लोकेशन है, ठीक है, देहरादून में इस स्थान पर, ठीक। तो बिनोग माउंटेन क्लेव क्लेव, ठीक है, इसको ऐसे दर्शा सकते हैं हम। तो इस प्रकार इसकी लोकेशन का हमने अंदाज़ा लगाया है, देहरादून जनपद में ये स्थित है, ठीक है। इसके अन्य बिंदुओं को देखते हैं अब हम। बिनोग माउंटेन क्लेव वन्य जीव विहार स्थान देहरादून, क्षेत्रफल ग्यारह वर्ग किलोमीटर। अब यहाँ पाए जाने वाले जो जंत जंतु हैं वे क्या हैं? प्रमुख वन्य जीव जो यहाँ हैं वो है घुरल, काकड़, लंगूर, बंदर, सुअर, भालू, गुलदार आदि हैं। पक्षियों में यहाँ तीतर, बटेर, चकोर, जंगली मुर्गा आदि पाए जाते हैं। विलुप्त जो विलुप्त घोषित माउंटेन क्वेल को अंतिम बार यहीं देखा गया था, ठीक है, इसी के नाम पर ये माउंटेन क्वेल, इसका नाम माउंटेन क्वेल, बिनोग माउंटेन क्वेल वन्य जीव विहार इसका नाम रखा गया है, जो विलुप्त हो चुके हैं। माउंटेन क्वेल को सबसे पहले क्लेल को सबसे पहले अंतिम बार या अंतिम बार यही देखा गया था, ठीक है, उसके बाद से नहीं देखा गया, जो कि आप विलुप्त घोषित हो चुकी है। वनस्पतियों में यहाँ देवदार के वृक्ष, कैल, चीड़ के वृक्ष, बांज, बुरांस आदि जो कि राज्य वृक्ष है पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये हमने बात की बिनोग माउंटेन के लिए वन्य जीव विहार। आगे चलते हैं। ये देखिए बिनोग माउंटेन क्लेव तस, की एक तस्वीर है, बिनोग माउंट wildlife sanctuary, ठीक हो, या बिनोग wildlife sanctuary की लोकेशन, जिस तरह से यहाँ देवदार के वृक्ष हैं और आपने यहाँ देखिए आप देवदार, कैल, चीड़, ठीक है। तो इस तस्वीर में आप चीड़ के वृक्षों को देख सकते हैं, चीड़, देवदार या कैल जो भी अन्य प्रकार के वृक्ष हैं इस बिहार में पाए जाते हैं। आगे चलते हैं, ये कुछ बिनोग wildlife sanctuary की तस्वीरें हैं, ठीक है, जो मैंने ली है, ठीक है। यहाँ आप टाइगर को विभिन्न दशाओं में देख सकते हैं, ठीक है। ये बिनोग wildlife sanctuary की तस्वीर है, ठीक है। आगे चलते हैं, अब अब हम आते हैं कंजर्वेशन रिजर्व। कंजर्वेशन रिजर्व होता क्या है इसके बारे में हम जानेंगे। क्या होते हैं कंजर्वेशन रिजर्व? कंजर्वेशन रिजर्व विशेष रूप से संरक्षित पॉकेट्स होते हैं जो देश में स्थापित राष्ट्रीय उद्यानों कॉमा वन्य जीव अभयारण्यों, रिजर्व और संरक्षित वनों के बीच बफर जोन या प्रव्रजन मार्ग के रूप में काम करते हैं। देखिए बफर जोन का मतलब ये है कि इसके आसपास का जो जोन है उनको ये जोड़ता है, उनके बीच एक कड़ी बनाता है कि और इसका कुछ भाग एक जोन में और कुछ भाग दूसरे जोन में स्थित होता है, ठीक है। तो उनके बीच एक साझा स्थान होता है जिसे हम बफर जोन कहते हैं, ठीक है। अब ये जो कंजर्वेशन रिजर्व हैं, इनके आसपास जितने भी वन्य जीव अभयारण्य हैं या राष्ट्रीय उद्यान हैं, ये उनके बीच में पाए जाते हैं, उनके बीच में स्थित होते हैं या उनके बीच स्थित कुछ ऐसे स्थानों को कंजर्वेशन रिजर्व घोषित किया जाता है जो कि एक बफर जोन का उनके बीच में काम करते हैं, जो आपस में इन इन उद्यानों या वन्यजीव अभयारण्यों के बीच में संबंध स्थापित करते हैं, ठीक है। और इनका कुछ स्थान, कुछ भाग एक एक स्थान पर, कुछ भाग दूसरे उद्यान पर होता है, तो उन दोनों के बीच एक साझा कुछ स्थान को ये साझा करते हैं, इसलिए इनको बफर जोन कहते हैं। आगे चलते हैं। अब हम Uttarakhand में कुछ जो कंजर्वेशन रिजर्व हैं उनके बारे में हम यहाँ जानेंगे। कंजर्वेशन रिजर्व, कंजर्वेशन रिजर्व क्या होता है मैं पहले बता चुका हूँ, जो हमने यहाँ सीखा। देखिए कंजर्वेशन रिजर्व विशेष रूप से संरक्षित पॉकेट्स हैं जो देश में स्थापित राष्ट्रीय उद्यानों, वन्य जीव अभयारण्यों, रिजर्व या संरक्षित वनों के बीच में बफर जोन या प्रव्रजन मार्ग के रूप में काम करते हैं। यानी बफर जोन जो कि दोनों के बीच में संबंध स्थापित करते हैं। काफ़ी मैंने कुछ इसके बारे में बता चुका हूँ। आगे चलते हैं तो एक कंजर्वेशन रिजर्व जो Uttarakhand में है उनके बारे में हम देखते हैं। आसन कंजर्वेशन रिजर्व या आसन कंजर्वेशन रिजर्व, ये है स्थान देहरादून में है और क्षेत्रफल चार चार दशमलव चार चार वर्ग किलोमीटर, बहुत ही छोटे स्थान पर ही स्थित होते हैं क्योंकि ये बफर जोन होते हैं, ठीक है। अगला है झिलमिल आरक्षित या झिलमिल रिजर्व, ठीक है। तो इसकी स्थापना हुई थी 2005 में और ये हरिद्वार जनपद में स्थित है और क्षेत्रफल ये सैंतीस दशमलव आठ तीन वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में, बहुत ही छोटे क्षेत्र में ये होते हैं जिनको एक बफर जोन के रूप में संरक्षित किया जाता है, ठीक है। तो इन्हें इसलिए इन्हें कंजर्वेशन रिजर्व कहा जाता है। एक्चुअली ये ये सामान्यतः वास्तव में उन्हीं राष्ट्रीय पार्कों, राष्ट्रीय उद्यानों या wildlife sanctuaries के ही भाग होते हैं, उनके बीच में एक बफर जोन के रूप में इनको संरक्षित किया जाता है। आगे चलते हैं। ये देखिए मैंने कुछ ये जो कंजर्वेशन रिजर्व हैं इनकी तस्वीर मैंने यहाँ ली है। ये झिल ये झिलमिल झील कंजर्वेशन रिजर्व है, इसकी तस्वीर मनमोहक तस्वीर है। यहाँ ये झिलमिल झील रिजर्व हरिद्वार, इसमें पाए जाने वाले कुछ ये जंतुओं को देख सकते हैं आप।
ये देखिए झिलमिल कंजर्वेशन रिजर्व जो है ये हरिद्वार में, जो इसकी तस्वीर को देख सकते, यहाँ पाए जाने वाले कुछ जंतुओं को देख सकते हैं आप। ये एक और तस्वीर ली है झिलमिल कंजर्वेशन रिजर्व की, जिसमें पाए जाने वाले कुछ जंतुओं को आप देख सकते हैं। तो यहाँ से आप इसमें इसकी लोकेशन और इसमें पाए जाने वाले जंतुओं के बारे में जान सकते हैं, उनका अंदाज़ा लगा सकते हैं। आगे चलते हैं। अब देखिए यहाँ मैंने आसन कंजर्वेशन रिजर्व की कुछ तस्वीरें ली हैं, जो कि यहाँ देखिए विभिन्न प्रकार के पक्षी यहाँ पाए जाते हैं। इन पक्षियों को यहाँ संरक्षण प्राप्त है, ठीक है, आसन कंजर्वेशन रिजर्व में, ठीक है। यहाँ ये पक्षियों का समूह देखिए, विभिन्न प्रकार के पक्षी, उनकी प्रजातियाँ, और यहाँ देखिए इस तस्वीर में, ठीक है, और ये एक जलाशय के पास, ठीक, एक और तस्वीर आप देख सकते हैं, यहाँ ये जलाशय और यहाँ ये विभिन्न पक्षियों को जलाशय के पास आप देख सकते हैं, ठीक है, वाटर बॉडी। तो इस प्रकार या विभिन्न प्रकार के। अब हम देखते हैं उच्च स्तरीय प्रणाली उद्यान। उच्च स्तरीय प्रणाली उद्यान, इसमें हम देखेंगे पंडित गोविंद बल्लभ पंत उच्च स्तर स्थलीय प्राणी उद्यान के बारे में। Pandit Govind Ballabh Pant high altitude zoo, जिसे जू या चिड़ियाघर भी कहा जाता है, जिसमें बहुत ही एक सीमित छोटे स्थान पर विभिन्न प्रकार के जीव जंतुओं को संरक्षित करके रखा जाता है, ठीक है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ पचानवे में हुई थी। स्थान नैनीताल जनपद में स्थित है और क्षेत्रफल इसका है चार दशमलव छः नौ तीन वर्ग किलोमीटर, ठीक है। अगला है जैव सुरक्षित क्षेत्र, बायोसेफ एरिया, ठीक है। इसमें है नंदा देवी जैव मंडलीय सुरक्षित क्षेत्र, Nanda Devi biosphere secure area. इसकी स्थापना हुई थी 1988 में। स्थान है पिथौरागढ़, बागेश्वर और चमोली जनपदों में ये फैला हुआ है और इसका क्षेत्रफल है पाँच हज़ार आठ सौ साठ दशमलव छः वर्ग किलोमीटर, ठीक है। इसकी लोकेशन अगर हम देखें, यहाँ देखिए आप, तो ये पिथौरागढ़, ये पिथौरागढ़ जनपद है और बागेश्वर और चमोली, यहाँ ये फैला हुआ है लगभग इतने, ये इस तरीके से, ठीक है। नंदा देवी बायोसेफ एरिया इसे हम कहते हैं, Nanda Devi biosafe area, biosafe Nanda Devi biosafe बायोसेफ एरिया, ठीक है। तो इसको इस प्रकार हम समझ सकते हैं। आगे चलते हैं। अब इसमें आगे चलते हैं। यहाँ देखिए, ये पंडित गोविंद बल्लभ पंत उच्च स्थलीय प्राणी उद्यान या नैनीताल का जू जिसे बोलते हैं आप, उसकी तस्वीर मैंने यहाँ ली है ये, ठीक है, जिसके बारे में हमने देखा था। एक यहाँ ये ये बिल्कुल प्रॉपर गेट है और ये यहाँ पाए जाने वाले विभिन्न प्रकार के जंतु हैं जो जिनको संरक्षित करके रखा गया है। आगे चलते हैं। अब हम आते हैं Uttarakhand के जो विश्व धरोहर उद्यान है, ठीक है, जिनको वर्ल्ड हेरिटेज में शामिल किया गया है। जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं उसमें इन उद्यानों को शामिल किया गया है। ये है नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान, जिसके बारे में हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था। स्थापना इसकी है, स्थापना यह स्थान, स्थान होना चाहिए, स्थान इसका चमोली जनपद में है और स्थापना वर्ष यह उन्नीस सौ अट्ठानबे में इसकी स्थापना हुई थी। वर्तमान में ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट में इसको शामिल किया गया है। अगला है फूलों की घाटी, valley of flowers national park, ठीक है, इसकी स्थापना चमोली में हुई थी और इसकी स्थापना स्थान, इसका स्थान है चमोली और स्थापना वर्ष इसका उन्नीस सौ बयासी और विस्तार वर्ष 2005 में इसको कुछ विस्तारित किया है, किया गया है। यहाँ देखिए, ये नंदा देवी नेशनल पार्क की तस्वीर है जो कि बायो, जो कि वर्ल्ड हेरिटेज साइट में गिना जाता है, नंदा देवी नेशनल पार्क। और ये फूलों की घाटी की तस्वीर है, ठीक है, यहाँ जहाँ विभिन्न प्रकार के विभिन्न प्रजातियों के फूल पाए जाते हैं, वैली ऑफ फ्लावर्स, ठीक है, इनको वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया है विश्व धरोहर में। आगे चलते हैं तो यहाँ आप इस मानचित्र में विभिन्न गोविंद विभिन्न जीव विहारों की स्थिति को देख सकते हैं। यहाँ पर गोये उत्तरकाशी में गोविंद वन्य जीव विहार, देहरादून में बिनोग माउंटेन क्लेव वन्य जीव विहार और केदारनाथ में केदारनाथ रुद्रप्रयाग में केदारनाथ वन्य जीव विहार, पौड़ी गढ़वाल में सोना नदी वन्य जीव विहार, अस्कोट में या पिथौरागढ़ में अस्कोट वन्य जीव विहार, ठीक है। और ये पिथौरागढ़, बागेश्वर और चमोली में फैला हुआ नंदा देवी बायोसेफ एरिया, ठीक है। इसमें आप Uttarakhand के मानचित्र में इसको मैंने दिखाया है, जिसको आप देख सकते हैं, ठीक। तो ये थे Uttarakhand के महत्वपूर्ण राष्ट्रीय महत्वपूर्ण राज्य स्तर के पशु विहार, ठीक है। तो एक हल्का सा रिकॉल आप देख सक, इसको आ, कर सकते हैं इनका, इन स्लाइड्स को देखो। Uttarakhand के विश्व धरोहर संस्थान नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान चमोली, स्थापना वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानबे, फूलों की घाटी स्थान चमोली, स्थापना वर्ष उन्नीस सौ बयासी, विस्तार वर्ष 2005, ठीक है। ये गोविंद वल्लभ पंत प्राणी उद्यान नैनीताल जू की तस्वीर, जू की तस्वीर है, देख, देख सकते हैं इसको आप, ठीक है। तो गोविंद वल्लभ पंत स्थलीय प्राणी उद्यान या हाई एल्टीट्यूड जू, स्थापना उन्नीस सौ पचानवे, स्थान नैनीताल, क्षेत्रफल चार दशमलव छः नौ तीन वर्ग किलोमीटर, जैव संरक्षित क्षेत्र या बायोसेफ एरिया, स्थान, इसकी स्थान स्थापना उन्नीस सौ अट्ठासी, स्थान पिथौरागढ़, बागेश्वर और चमोली में फैले हुए हैं और क्षेत्रफल है पाँच हज़ार आठ सौ साठ वर्ग किलोमीटर, ठीक है। ये एसन कंजर्वेशन रिजर्व की तस्वीरें हैं जो मैंने यहाँ ली है, ठीक है, बहुत सी मनमोहक दृश्य। ये झिलमिल झील कंजर्वेशन रिजर्व की तस्वीरें जो मैंने यहाँ ली है, बहुत ही सुंदर। Conservation reserve, Asan conservation reserve Dehradun, क्षेत्रफल चार दशमलव चार चार वर्ग किलोमीटर। झिलमिल आरक्षित कंज कंजर्वेशन रिजर्व, स्थापना 2005, स्थान हरिद्वार, क्षेत्रफल सतासी दशमलव आठ तीन वर्ग किलोमीटर। कंजर्वेशन रिजर्व की डेफिनेशन, परिचय इसका। ये बिनोग wildlife sanctuary की कुछ तस्वीरें हैं। यह बिनोग wildlife sanctuary की तस्वीर, Binog mountain clove wildlife sanctuary Dehradun में स्थित। यह बिनसर वन्य जीव विहार की एक तस्वीर है, कांटेदार पौधे। यह बिनसर वन्य जीव विहार की एक मनमोहक तस्वीर है। बिनसर वन्य जीव विहार अल्मोड़े में स्थित, स्थापना उन्नीस सौ अट्ठासी। यह सोना नदी वन्य जीव विहार की तस्वीर है। सोना नदी wildlife sanctuary या सोना नदी वन्य जीव विहार की तस्वीर। इसकी स्थापना उन्नीस सौ सतासी में हुई थी, स्थान पौड़ी गढ़वाल जनपद में। यह अस्कोट वन्यजीव अभ्यारण्य की तस्वीर है। यह भी अस्कोट वन्यजीव अभ्यारण्य की मनमोहक तस्वीर।
अस्कोट कस्तूरी मृग वन्य जीव विहार यह पिथौरागढ़ जनपद में स्थित है और यह पिथौरागढ़ जनपद में स्थित है और यहाँ यहाँ सर्वाधिक सर्वाधिक संख्या में कस्तूरी मृग पाए जाते हैं, इसलिए इसे कस्तूरी मृग वन्य जीव विहार भी कहा जाता है, ठीक है। यह Kedarnath wildlife sanctuary, Kedarnath wildlife sanctuary की तस्वीरें मैंने ली हैं यहाँ। एक मनमोहक दृश्य केदारनाथ वन्य जीव विहार का। केदारनाथ वन्य जीव जीव विहार स्थान चमोली में, चमोली और रुद्रप्रयाग में फैला हुआ है, ठीक है। ये गोविंद पशु विहार की एक तस्वीर, मनमोहक तस्वीर है। और गोविंद वन्य जीव विहार उत्तरकाशी की एक तस्वीर है। और ये Uttarakhand के वन्य जीव विहार, ठीक है। तो यहाँ देखिए आप, इसमें जो केदारनाथ वन्य जीव विहार है वो रुद्रप्रयाग के साथ में चमोली में भी फैला हुआ है, ठीक है। केदारनाथ वन्य जीव विहार यहाँ आप देख सकते हैं, तो ये रुद्रप्रयाग के साथ में चमोली में भी फैला हुआ है, ठीक है। केदारनाथ वन्य जीव विहार रुद्रप्रयाग के साथ में चमोली में भी फैला हुआ है, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है ये स्लाइड आपको अच्छी लगी होंगी, ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इसे देखिए, इससे जानकारी प्राप्त कीजिए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं वो आप तक तुरंत पहुंचे और आप उसे देखें और आपको विभिन्न प्रकार की जानकारी प्राप्त हो, ठीक है। इन स्लाइड्स को आप एक बार फिर से देख सकते हैं। तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाकी की जानकारी मैं आपको अगले वीडियो में दूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। बाकी की जानकारी मैं आपको अगले वीडियो में दूंगा। नमस्कार।